नमस्कार मित्रों, टीवी ट्वेंटी न्यूज पर लगातार खबरें जारी है। अपने अपने क्षेत्रों की खबरों को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य मुख्य खबरों की तरफ।
इंदिरा जी की हत्या के बाद भी कांग्रेस को देश की अधिक से अधिक लोकसभा में जीत मिली थी। तेलुगु देशम उस समय विपक्ष के रूप में था, मगर चार सौ सीट जीतने का मतलब समूचे विपक्ष का सफाया होना। अखिलेश जी का यह बयान उनके मानसिक दिव्या दिवालियापन का घातक है। यह बातें भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता रमाकांत रमेश अपने आवास पर पत्र प्रतिनिधियों से बात कर वार्ता के दौरान कही। सपा मुखिया अखिलेश यादव के बयानों को जवाब देते हुए कहा कि प्रदेश उत्तर प्रदेश भी की जनता ने जब कहना शुरू किया कि अखिलेश जी को दो हज़ार बाईस में मात्र बाईस सीट की जरूरत है, विधानसभा चुनाव के साथ साथ वो आजमगढ़ की लोकसभा से त्यागपत्र देकर आजमगढ़ संसदीय उपचुनाव करवा कर देख लें। इस मौके पर रमाकांत मिश्रा, चंद्रजीत तिवारी, सुनील पांडे, धीरज मिश्रा सहित लोग उपस्थित थे। आइए सुनाते हैं कि भारतीय जनता पार्टी गोरखपुर क्षेत्र के क्षेत्रीय संयोजक एवं सिवली कॉलेज छात्र संघ के पूर्व अध्यक्ष रमाकांत मिश्रा ने क्या कुछ कहा।
और अपने पार्टी के दस शीर्षस्थ नेताओं की आय की सूची जारी कर दें। हम तो केवल उनकी आय की सूची जारी करना चाहते हैं। और आप अतरौलिया क्षेत्र में ही समाजवादी पार्टी के बड़े नेता हैं बलराम यादव जी, उनके बेटे विधायक हैं। आज वो जो हंड्रेड बेड हॉस्पिटल है, कभी इन्होंने उस जमीन को भी एक्वायर करा लिया था अपने पिताजी के नाम। आज भी आपको जानकारी नहीं होगी तो मैं आपके माध्यम से आम जनता को भी बताना चाहता हूं कि एक करोड़ चौंसठ लाख रुपया के प्रतिकर का भुगतान फर्जी तरीके से बलराम और बलराम के परिजन लेने का प्रयास कर रहे थे। आजमगढ़ के जिलाधिकारी ने उस पर रोक लगाई है। पर कब्जा, आय से अधिक अकूत संपत्ति समाजवादी पार्टी के नेताओं का मूल चरित्र है। भारतीय जनता पार्टी की सात वर्ष की केंद्र की सरकार में और साढ़े चार साल की उत्तर प्रदेश की सरकार में हमारे आदरणीय योगी जी और आदरणीय मोदी जी के
बार बार अखिलेश जी कहते हैं, ये सवाल जब पूछा जाता है कि संसदीय क्षेत्र में नहीं आए तो बार बार ये कहते हैं कि हमारा परिवार है, हम वो परिवार के ऊपर आने ना आने से कोई मतलब नहीं। इसके बारे में
आजमगढ़ में जो उनका परिवार है वो एक गिरोह है, गिरोह के बीच उनका आना जाना है। अगर आजमगढ़ की आम जनता को वो अपना परिवार मानते तो बाढ़ की विभीषिका, तमाम उनके जीवन में आ रही समस्याएं, कोविड की महामारी में क्या कभी समाजवादी पार्टी के किसी नेता का दर्शन सड़क पे हुआ? अखिलेश जी कभी अपनी पार्लियामेंट में आए? केवल ट्वीट, केवल ट्विटर पे जनता को राहत नहीं मिल सकती। उसके दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री माननीय योगी जी कोविड पीड़ित होते हुए भी लगातार अपनी टीम के साथ चर्चा करना और ज्यों ही वो निगेटिव हुए दौरे पे निकल के उत्तर प्रदेश के सारे जनपदों का कोविड काल में दौरा करके सीधे आम आदमी से संपर्क किया उन्होंने। आज की तारीख में आम आदमी अपने नेता से जीवंत और शाश्वत संबंध चाहता है, जिसे देने में समाजवादी पार्टी पूरी तरह से फ्लॉप है। इनके पास न कोई दिशा है न कोई दर्शन है। यह एक गिरोह के माध्यम से वर्ग संघर्ष करा करके सत्ता में आने का प्रयास करते हैं, जो अब उत्तर प्रदेश में कभी पूरा होने वाला नहीं है। चार सौ का सपना देखने वाले चालीस का आंकड़ा नहीं पार कर पाएंगे। यह मेरी।